पंजाब के मुखे मंतरी कैप्टेन अमरिंदर सिंग ने आंतकवादी विरोधी दस्ते का गठन कर परदेश में कानून की सरप्रस्ति स्थापित करने के लिए एहम कदम उठाया है कैप्टेन ने गैंक्स्टेरों और गैर कानूनी ताक्तों को सरंडर करने के लिए कहते हुए चेतावनी दी है कि परदेश की शांती भंग करने वालों को बख्षा नहीं जाएगा अब जो ने जो रहे हैं और गैंक्स एक लिए और गैंक्स बख्षा और गैंक्स बख्षा नहीं जटाना तो पिदा किया है पंजाब युनिवस्टी चंडिगड के वित्संकट और बड़ी फिस के मुद्दे को लेकर शात्रों के संगर्ष को उमीद की किरन नजर आ रही है इस मामले को लेकर मंगलवार रात को पंजाब के वित्तमंत्री मनपी सिंग बादल ने अपने निवास पर वी सी के साथ मीटिंग की मीटिंग के बार मनप्री सिंग बादल ने एलान किया कि पी यू की केंदर के साथ होने वाले दिल्ली मीटिंग के बार वित्तिय सहायता देने का फैंसला लिया जाएगा वहीं युनिवर्सटी पर शासन को जो घाटा होगा उसे पंजाब सरकार पूरा करेगी साथ हुए मीटिंग के बाद पी यू के बीसी अरुन ग्रोवर को इस घंबीर मामले के हल होने की उमीद नजर आ रही है मैं मानयोग मुखमंत्री जे नो उनिवर्सटी दे परे पूरी अपडेट दिती है उना नो सारे थोड़ी बैगरांड जड़ी सी की डिटेल दे विच दसी है ते जस्तरह तुसी हुने उना तो सुनिया है उना ने साड़ी हर तरफ मदद दी एशुरेंस दिती है ते कल जो मीटिंग दा आउटकाम होएगा मैं उना नो आके कल दसांगा और मेरी उमीद है कि पंजाब सरकार साड़ी मदद जिस तरह उना ने उने एशुरेंस दिती है वो करेंगे पंजाब एग्री कल्चर यूनिवर्स्टी लुद्ध्याना में पी-ए-ई-उ एम्प्लोईज यूनियन की और से साथ अप्रायल से मांगों के लिए किया जा रहा संगर्ष खतम हो गया है पी-ए-ई-उ परशासन ने यूनियन की मांगे मानने का फैंसला ले लिया है इस संबन्धी जानकारी देते हुए यूनियन परधान भलदेव सिंग वालिया ने बताया कि पी-ए-ई-उ एम्प्लोईज यूनियन की और से जो मांगे उठाई गई थी उन्हें यूनिवर्स्टी पर शासन ने जल्द ही लागू करने का फैंसला ले लिया है अगली बोर्दी मीटिंग पे जाओ जो उन्हें ने अप्रूबल सानो दखाती या ते उस्तों इलावा चाली यसी एकसो भी दा लम्मे समय तों कम चल्दा आ रहा सीगा ओधी भी उन्हें ने करांट डेढ़तों ओधी नोटिफिकेशन दे रहती या ते एक जई दा कर्मेंस लों सीगा ओधी नोटिफिकेशन काट दे गई या ते नाल दी नाल होर चेड़िया साथिया प्रमोशन दिया पोस्टां सी किया ओ सारी दिया सारी या वाई चांसल ने परंदी उपरूबल दे रहती गया जे अज साथिया डमांडा दी नोटिफिकेशन ना निकल दी ता जुन्निवस्ट्री नो लॉक आउट करना सी ता उद्धू बाद दे वेचा सी होरे संगर्शन नो तिखा करना सी हुश्यारपूर में जिला भाजबा अध्याक्ष जॉक्टर रामन गई की अध्याक्षता में जिला कारे याले में बैठा का योजन किया गया जिसमें समस्त कारे करताओं ने शतिसगर्ण में शहीद हुए जवानों को दो मिनिट का मोन धारन कर शर्दांजली भेंट की अध्याक्ष जवानों अपनी वारती जनता पार्टी बर्णाओं शाथ-शाथ-पर्णाम करता शर्दांजली भारती जनता पार्टी निविच देखिया कि सौड़्ट सौजूद अज मिस्टर सैनी देवाइट शामल हुए लग उसी प्रशन किता कि कांगर्जी सरकार और पीजे पुबल जूत हा रहे हैं मैं समझता के देश्दे प्रदानमंत्री और साथे राश्टे प्रदान शीनमा शाजी उन्हाथ जो सनेहा है कि जूत नूँ अपने देश्दे वास्ते कम करना चाहिए और अज जो सुक्मा देविच साथे CRP दे जवान शहीद होई है देश्दे विच देश पक्ती दा महाल बनाके इना नौजवाना नूँ असी राश्ट्र हित देश हित अपने पिंड़े हित अपने अलाके देश्दे वास्ते कम करन उल्ले प्रेहन देनी चाहिए और मैंनों खुशी है कि साथे देश्दे प्रदानमंत्री जेट किया स्की लिमेंटेशन वास्ते पुरा है दला कर उनकी जगा आर एन धोके को तैनात किया गया है इसी दौरान नए पुलिस कमिशनर आर एन धोके ने लुद्याना पहुंचकर अपना कारेबार संभाला मीडिया से बात्चित करते हुए आर एन धोके ने कहा कि शेहर में शुरू किय पर द्यान देते हुए जीला पुलिस वारा विशेश कारे किये जाएंगे वहीं लोगों की समस्याओं के हल के लिए एहम कदम भी उठाए जाएंगे मेरी प्राइट ये रहेगी कि बड़ा साफ सुत्रा पुलिस वाला प्रशाचन होना चाहिए और उसके लिए हमारे आफिसर्स के तरफ से मैं उम्मीद करूँगा कि वो बड़े अच्छे से काम करेंगे बदाना शहर में और एक बड़ा इस प्रेंडली अटमस्पेर हम क्राइम प्रिवेंशन क्राइम डिटेक्शन और जो ड्रग के बारे में क्यामपेंग चरनी पंजाब में उसके बारे में हम इसको बहुत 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 बेहतरी तरह के से चालनी कोशिच करेंगे